Hello and welcome to my channel. आज के इस सेशन में हम Trade racer के बारे में बात करेंगे। Trade racer का full demo लेंगे और देखेंगे किस तरह से आप इसमें लॉगिन करते हैं, कैसे आप अपनी वॉच लिस्ट बना सकते हैं, कस्टमाइज़ कैसे कर सकते हैं आप अपनी स्क्रीन को, बाय सेल कैसे करना है और basket order कैसे लगाना है, रिपोर्ट्स वगैरह कैसे देखनी है और बाकी सारी बातें। तो चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आईसीआईसीआई से रिलेटेड आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आपको इस चैनल पर मिलेगी। और यदि आप demat account खुलाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उस पर लिंक क्लिक करके आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं, उससे आपको डायरेक्टली मेरी सर्विस मिलेगी। ओके, तो स्टार्ट करते हैं ICICI Direct का Trade racer. ये एक डेस्कटॉप सॉफ्टवेयर है, इसको आपको डाउनलोड करना पड़ता है। डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेते हैं तो ये आपके डेस्कटॉप में आ जाता है। उसके बाद फिर आप इसमें लॉगिन करते हैं। लॉगिन करने से पहले कुछ बातें बता दूं कि जो आप यहाँ पर Trade लेंगे उसको आप वेबसाइट से भी बाद में एग्जिट कर सकते हैं या आप मोबाइल ऐप से भी एग्जिट कर सकते हैं। तो जितने भी ऐप हैं, मोबाइल ऐप, दो मोबाइल ऐप हैं, एक वेब पेज है और एक ये Trade racer है, तो आप किसी से भी लेके किसी और में एग्जिट कर सकते हैं। सारी पोजीशन एक दूसरी जगह आपको हमेशा दिखेगी इसमें। ओके, तो लॉगिन करते हैं। आपको डालनी है आपका ID, password, date of birth. Date of birth जब भी आप डालें तो उसमें स्पेस नहीं होना चाहिए। जैसे लोग डैश लगा देते हैं, देखिए डायरेक्ट लिखा हुआ है D D M M Y Y Y Y, ठीक है, तो पूरा डालना है आपको। और एक चीज़ लोग जो मिस्टेक कर देते हैं, डाउनलोड मास्टर्स, इस पे आपको हमेशा चेक करना है, उसके बाद ही आपको लॉगिन करना है। कई सारी चीज़ें जो अपडेट होती रहती हैं वो आपके स्क्रीन पे कई बार नहीं दिखती हैं, वो इसीलिए नहीं दिखती हैं क्योंकि आपने डाउनलोड मास्टर्स पर क्लिक नहीं किया होता है। ओके, तो अब हम इसको लॉगिन करेंगे। तो ये हमारा लॉगिन हो रहा है, फाइल्स को वो डाउनलोड कर रहा है, अभी वेट करेंगे हम थोड़ा। तो ये हमारा जो है अब लॉगिन हो गया है यहाँ पर। ओके, तो जब आप लॉगिन करेंगे तो हमेशा आपके पास इस तरह का पेज ओपन होता है, ठीक है। यहाँ पे तीन पहले से बने हुए आपको मिलेंगे वॉच लिस्ट, और चौथा आप जो खुद बना सकते हैं। एनालिटिक्स है, मार्जिन है और डेरिवेटिव्स है। ओके, तीनों में कोई भी क्लिक करके आप बना सकते हैं और आप अपना खुद का भी बना सकते हैं या फिर रेडीमेड आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर अपनी खुद की वॉच लिस्ट बना रखी है और जो मैंने लास्ट टाइम लॉगिन किया था मेरे को वही ओपन करना है। तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा माय लास्ट लॉगिन। ओके, मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो मेरे जितने भी पेज हैं लास्ट वाले वो सब यहाँ पर ओपन हो जाएंगे। ये देखिए यहाँ पर ये है मेरा पूरा पेज यहाँ पे जो है वो ओपन हो गया है। यहाँ पर जो मेरी बनी बनाई प्लेलिस्ट है ये सारी यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर सब ये ओपन हो गई है। ओके, ठीक है। अब ये Trade racer का लॉगिन होता है, जब आप लॉगिन करते हैं आपकी वॉच लिस्ट बनी है तो इस तरह का पेज जो है वो ओपन होता है। ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये इंडेक्स है, यहाँ पर तीन आपको दिखेंगे, इंडेक्स के व्यू दिखेंगे। यहाँ पे सेंसेक्स है, banknifty है, निफ्टी है। इसको आप कहीं भी रख सकते हैं, इसको यहाँ पे उठा के, तो मैंने इसको यहाँ पे नीचे रखा हुआ है। ठीक है, आप इसको कहीं भी अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं अपने पेज के ऊपर। और इसको आप यहाँ से मॉडिफाई भी कर सकते हैं। आपको यहाँ पर माउस लेके आना है, राइट क्लिक करना है और ऐड इंडेक्स पे क्लिक करना है। ऐड इंडेक्स पे क्लिक करना है। उसके बाद आप बीएसई का इंडेक्स ऐड करना चाहते हैं या एनएसई का, उसको आप सेलेक्ट करिए। यहाँ पर जैसे मुझे एनएसई का कोई इंडेक्स सेलेक्ट करना है तो मैं यहाँ पर ओके करूँगा। तो ये देखिए यहाँ पे सारे आ गए। आपको आईटी चाहिए, इंफ्रा चाहिए, हंड्रेड चाहिए, निफ्टी फिफ्टी चाहिए, तो यहाँ पर ये सारे इंडेक्स जो है वो यहाँ पर है। जैसे मुझे मिड कैप को ऐड करना है तो मैं यहाँ पर इसको क्लिक करके ओके करूँगा, तो यहाँ पर जो है मेरा वो मिड कैप आ जाएगा। मैं इसको डबल क्लिक कर दूंगा direct, तो यहाँ पे देखिए आ गया ये। ठीक है, ये मेरा मिड कैप आ गया जो अभी चालीस पॉइंट नीचे चल रहा है। ओके, तो यहाँ पे मेरे चार इंडेक्स जो हैं वो ऐड हो गए हैं। ओके, तो इस तरह से तो हम इसको मॉडिफाई कर सकते हैं। अभी बात करते हैं वॉच लिस्ट कैसे बनानी है आपको। तो सबसे पहले तो जो भी आपका ओपन होगा उसको आप एडिट करके सेव कर सकते हैं, या फिर आपको जाना है यहाँ पर। यहाँ पर देखिए ये सेकंड नंबर पे जो है ये यहाँ पर लिखा जाता है वॉच लिस्ट। ठीक है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर जब मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए एक नया पेज ओपन हो गया है। आप इसको क्रिएट न्यू कर सकते हैं। क्रिएट न्यू करेंगे तो ये आपका जो है नया ये ओपन हो गया है। इसको बाद में आप सेव भी कर सकते हैं। और save market watch, control S इसका शॉर्टकट है, यहाँ से आप इसको जो है वो सेव कर सकते हैं। ठीक है, अब इसमें एक चीज़ और आप कर सकते हैं कि बनी बनाई जो है वो भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे जाऊँगा वॉच लिस्ट में और मेरे को प्री डिफाइंड चाहिए, मेरे को banknifty के सारे स्टॉक्स चाहिए, तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा banknifty में और अप्लाई कर दूँगा। ओके, तो ये जो है ये मेरा banknifty का जितने भी शेयर्स हैं इसमें वो सब यहाँ पर शो होने लगे हैं। यहाँ पर इनका लास्ट ट्रेडेड प्राइस भी दिख रहा है और सारी चीज़ें। ठीक है, अभी जो है आपको इसमें से कई सारी चीज़ें हैं वो चाहिए हैं, कई सारी चीज़ें नहीं चाहिए हैं, तो इसको हम कैसे मॉडिफाई कर सकते हैं। ये जो स्क्रीन आ रहा है अभी देखने में इतना अच्छा नहीं लग रहा है ये, यहाँ पर देखिए यहाँ पर सब प्रॉपर दिख रहा है मेरे इसमें, क्योंकि मैंने इसको सेट कर रखा है अपने हिसाब से। तो आप भी इसको अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं।
यहाँ से भी आप इसको ड्रैग करेंगे तो ये बड़ा हो जाएगा। ये बिड बिड ऑफर आपको नहीं चाहिए तो डायरेक्टली इसमें राइट क्लिक करिए और इसको उठा के कहीं भी दूर रख दीजिए, तो ये ऐसे दूर चला जाएगा। ठीक है, वो उधर चला गया। और कोई भी चीज़ आपको इधर लानी है, जैसे हाई लाना है आपको यहाँ पर, तो इसको ड्रैग कर लीजिए डायरेक्ट, ये हाई यहाँ पे आ जाएगा। ओके, उसके बाद में आपको कुछ चीज़ें ऐड करनी है, कुछ चीज़ें रिव्यू करनी है, तो आपको क्या करना है, डायरेक्ट राइट क्लिक करना है। जस्ट मिनट, यहाँ पर नीचे कहीं भी आप इसको, ओके, इसमें एक चीज़ प्रॉब्लम ये है कि ये प्री डिफाइंड है, तो इसमें आप कॉलम प्रोफाइल को एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। ठीक है, कोई नई प्लेलिस्ट हो तो उसमें आप कॉलम प्रोफाइल को एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे मैं आपको करके दिखाता हूँ, जैसे ये एम टी एफ वाला हमारी पोजीशंस हैं, तो मैं इसमें आपको करके दिखाता हूँ। इसको मैं राइट क्लिक करूँगा, ये यहाँ पे देखिए कॉलम प्रोफाइल आ रहा है। ठीक है, कॉलम प्रोफाइल में मैं अब यहाँ पे कुछ भी चीज़ ऐड और रिमूव कर सकता हूँ। ये जो सारी चीज़ें हैं ये मैंने ऐड कर रखी हैं पहले से, अब मेरे को इसमें से कुछ रिमूव करना है। ओके, जैसे फेयर वैल्यू समझ लो मुझे हटाना है इसको, तो मैं यहाँ पे फेयर वैल्यू को सिलेक्ट करूँगा, इसको इस साइड कर दूँगा तो ये यहाँ पे चला जाएगा। ठीक है, अब मुझे कुछ लेके आना है। ओके, मुझे कुछ हटाना है, टोटल बाय बैक, इसको इधर से मेरे को इधर ले जाना है। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, ये यहाँ पे आ जाएगा। ओके, तो इस तरह से हम जो है कॉलम प्रोफाइल को चेंज कर सकते हैं। अब आपको फॉन्ट चेंज करना है, इसका साइज़ चेंज करना है, बड़ा करना है आपको या छोटा करना है, वो चीज़ कैसे करेंगे आप? वो चीज़ आप करते हैं कस्टमाइजेस। कस्टमाइज में जब आप क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे आ रहा है, यहाँ से आप इसका जो है वो फॉन्ट चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये है, जैसे अभी सिक्सटीन है, मेरे को इसको और बड़ा करना है, ट्वेंटी मेरे को देखने में दिक्कत हो रही है, मैं थोड़ा और बड़ा इसको देखना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे ट्वेंटी कर दूँगा। बोल्ड मैंने कर रखा है, यहाँ से मैं इसका फॉन्ट भी चेंज कर सकता हूँ। ओके, अब मैं इस पर बाईस करके इसको ओके कर देता हूँ और इसको मैं अप्लाई कर दूँगा। ये देखिए, तो यहाँ पर मेरा जो है ये चेंज हो गया। अभी देखिए ऐसा दिखने लगा ये। तो इस तरह से आप जो है इसको अपना मॉडिफाई भी कर सकते हैं। ओके, तो अभी तक हमने देख लिया लॉगिन करना, download master, selecting page, watch list, और इसको आप सेव भी कर सकते हैं। सेव करने के लिए डायरेक्ट आप यहाँ से सेव मार्केट वॉच कर देंगे तो ये आपका सो सेव हो जाएगा। ओके कर देंगे, ओके, ये सेव हो गया। आप पांच वॉच लिस्ट बना के सेव कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं बनेगी, पांच ही बनती है। ठीक है, अब तो ये हो गया, अब कैसे मेरे को सब ऐड करना है, क्या करना है। अब स्क्रिप्ट कैसे ऐड करते हैं वो देखेंगे। जैसे एनएससी है, बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर इक्विटी रहेगा। इक्विटी का मेरे को कोई शेयर ऐड करना है, जैसे समझिए मुझे टाटा स्टील ऐड करना है तो टी ए टी, उसके बाद ये डाउन वाला क्लिक कर लूँगा मैं। यहाँ पे देखिए टाटा केमिकल सबसे ऊपर आ रहा है सी एच ई। तो मेरा सपोज़ करिए मेरे को इसी को ऐड करना है तो मैं इसको क्लिक करूँगा, ये इक्विटी आ गया टाटा केमिकल, मैं इसको यहाँ से ऐसे ऐड कर दूँगा। ठीक है, तो नाइन थर्टी एट चल रहा है, टाटा केमिकल जो है मेरा ऐड हो गया। अब आपको फ्यूचर ऐड करना है तो आप फ्यूचर पर क्लिक करेंगे, यहाँ से फ्यूचर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे देखिए दो दिखता है, आई डी एक्स और एस टी के। एस टी के का मतलब है आपको स्टॉक ऐड करना है कोई, आई डी एक्स का मतलब है कि आपको कोई इंडेक्स ऐड करना है। आई डी एक्स पर क्लिक करूँगा, ये देखिए banknifty, nifty और निफ्टी फाइनेंशियल्स, तीन चीज़ दिख रही हैं इसको। मैं यहाँ से ये तीन में से कोई भी ऐड कर सकता हूँ। यहाँ से मैं इसकी जो है एक्सपायरी चेंज कर सकता हूँ, जो भी एक्सपायरी मेरे को चाहिए यहाँ पे क्लिक करूँगा तो वो ऐड हो जाएगा। सेम चीज़ options के लिए है। ऑप्शन में भी दो दो ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेंगे, एक तो कोई स्टॉक ऑप्शन सेलेक्ट करना है या कोई इंडेक्स का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इंडेक्स का ऑप्शन जैसे banknifty है, इसकी एक्सपायरी डेट ग्यारह नवंबर है, एक्सपायरी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आप जो है स्ट्राइक प्राइस ले सकते हैं। कॉल जैसे मुझे ये ऐड करना है तो ये मेरा जो है वो ऐड हो गया है। ठीक है, इसको मैं अपने हिसाब से ऐड ऊपर नीचे कर सकता हूँ। इसको मैं चाहूँ तो यहाँ पे ले जा सकता हूँ, बस उसको क्लिक करके जैसे ही ये स्क्वायर रेक्टेंगल का बटन आता है आप उसको राइट क्लिक से के साथ दबा के उसको कहीं भी ऊपर नीचे कर सकते हैं। ओके, मुझे इसको डिलीट करना है तो मैं डायरेक्ट इस पर जाऊँगा और डिलीट कर दूँगा ऐसे, तो ये मेरा जो है वो देखिए डिलीट हो रहा है। सेलेक्ट करके बस आपको उसको डिलीट कर देना है तो वो डिलीट हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से तो अब आप जो है अपनी स्क्रिप्ट को ऐड कर सकते हैं। अब बाई सेल कैसे करना है, बाई सेल कर कैसे करेंगे आप? जैसे ये स्टॉक है, अभी आपको इसको बाई करना है, आप डायरेक्ट क्लिक करेंगे एफ वन। ओके, एफ वन पे मैं क्लिक करूँगा तो ये देखिए यहाँ पे ये जो है ये मेरा स्क्रिप्ट आ गया यहाँ पे। इसको मैं थोड़ा सा अगर इसको छोटा कर दूँ इधर से तो ये थोड़ा और ऊपर हो जाएगा यहाँ से। ठीक है, अभी यहाँ पे सब ऑटो फील्ड है, मेरे को बस क्वांटिटी डालनी है। सपोज मुझे हंड्रेड क्वांटिटी बाई करनी है। उसके बाद यहाँ पे ऑर्डर टाइप आप लिमिट और मार्केट दोनों में चेंज कर सकते हैं। लिमिट चाहे तो लिमिट ऑर्डर लगा सकते हैं, चाहे तो आप जो है मार्केट ऑर्डर लगा सकते हैं। और लिमिट प्राइस जैसे मार्केट है तो यहाँ पे अब चेंज नहीं होगा, यहाँ पे जो है आप इसको लिमिट प्राइस कर सकते हैं। लिमिट प्राइस करके आपको जो भी लिमिट प्राइस डालनी है, सपोज़ करिए फेडरल बैंक एक सौ एक चल रहा है, मुझे सौ रुपये से ख़रीदना, मैं सौ रुपये डाल के इसको बाई कर सकता हूँ। यहाँ पे और कुछ नहीं डालना है आपको, डायरेक्ट आपको यहाँ पर बाय को क्लिक कर देना। बाय कर देंगे तो आपका जो है वो बाय हो जाएगा। ओके, एफ वन से बाय है, आपने इसको अभी बाय कर लिया है। देखिए ये जो एफ वन दबा के मैंने बाय किया है ये नॉर्मल कैश बाय है। ओके, अलग अलग बाई के लिए अलग अलग options हैं, वो मैं अभी आपको बताऊंगा डिटेल में कहाँ से आप देख सकते हैं, क्योंकि जो शॉर्टकट्स मैं बता दूंगा हो सकता है आप भूल जाएं तो मैं दिखा दूंगा कहाँ से आप शॉर्टकट्स वगैरह भी देख सकते हैं। ओके, तो पहले हम इसको देख लेते हैं। एफ वन से हम बाई कर सकते हैं। आपका ये बाय है कोई भी स्टॉक आपकी होल्डिंग में है, अब आपको आज इसको सेल करना है तो आप एफ टू दबाएंगे उसके ऊपर रख के। ओके, एफ टू से ये सेल नहीं हो रहा है, एफ टू मेरा चल नहीं रहा है इसमें, तो आप इसको डायरेक्ट राइट क्लिक करके भी इसको यहाँ से डायरेक्ट आप ये सेल पे जाके क्लिक कर सकते हैं, तो ये आपका सेल वाला पेज ओपन हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, तो दो तरीके हैं, एक तो आप अपने शॉर्टकट की से कर सकते हैं, दूसरा राइट क्लिक करके आप इसको बाय और जो है सेल कर सकते हैं इक्विटी में। ओके, अभी इक्विटी में आपको चार्ट देखना है तो राइट क्लिक करके आप इसका जो है इंट्राडे चार्ट यहाँ से ओपन कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ से जो है ये इंट्राडे चार्ट इसका जो है ये ओपन हो गया। यहाँ पे आप राइट क्लिक करके ऐड इंडिकेटर भी कर सकते हैं। यहाँ पर ये इतने सारे इंडिकेटर हैं, आप जो मर्जी लगा सकते हैं। काफ़ी सारे लोग जो हैं वो यहाँ से देखते हैं फिर बोलते हैं कि सिर्फ पाँच छः ही हैं, पाँच छः नहीं है, बहुत सारे हैं। यहाँ पे जो मेन मेन जो लोग यूज़ करते हैं वो वाले बस यहाँ पे दिखाए गए हैं। बाकी आपको ऐड करना है तो आप यहाँ से ऐड इंडिकेटर में जाके इसको ऐड कर सकते हैं। ओके, यहाँ से डायरेक्ट आप इसको बाई सेल भी कर सकते हैं। आपका प्राइस आया, आप डायरेक्ट ये चार्ट से यहाँ पर बाई सेल कर सकते हैं। यहाँ से अब मैं इसको बंद करूँगा तो ये पूरा बंद नहीं होगा, जो मेरा यहाँ पे पेज ओपन रहेगा वही बंद होगा। मैं इसको यहाँ से क्लोज़ करूँगा, सिर्फ देखिए चार्ट बंद हुआ, मैं वापस उसी पेज पर आ गया हूँ। ठीक है, तो इस तरह से तो आप इक्विटी में बाय और सेल करते हैं। कहाँ से ओपन पोजीशन देखना है और वो सारी बातें अभी आगे बताएंगे। आप फ्यूचर ऑप्शन में देखते हैं कैसे आपको बाय करना है। अब जैसे मेरा ये ऑप्शन का पेज यहाँ पे बना हुआ है, ठीक है। अब मुझे सपोज़ करिए ये सिप्ला है, इसका एक हज़ार की कॉल ऑप्शन बाय करनी है, तो ऑप्शन में बाय करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कंट्रोल के साथ एफ वन दबाना है। ठीक है, कंट्रोल के साथ आप एफ वन दबाएंगे तो ये देखिए आपका बाय का ये पेज ओपन हो गया है। ठीक है, क्वांटिटी यहाँ पे दिखा रहा है एक लॉट 650 का है, तो क्वांटिटी आपको यहाँ पे 650 डालनी है, एक नहीं डालना है, 650 डालनी है। ठीक है, अभी यहाँ पे कॉल करना है आपको, बाय के पुट करना है, वो आप चेंज कर सकते हैं। आप ट्रेडिंग करते हैं तो इसके आगे आप सब समझते होंगे कि कैसे करना है। और यहाँ से आप इसको मार्केट और लिमिट प्राइस कर सकते हैं ऐसे, ठीक है, और लिमिट प्राइस डाल सकते हैं। मार्केट करेंगे तो डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बाय क्लिक कर देंगे तो ये बाय हो जाएगा। ओके, तो अभी हमने देख लिया कैश में कैसे बाय करते हैं और ऑप्शन में कैसे बाय करते हैं। अब एक बहुत बड़ा है क्वेश्चन जो सबके मन में रहता है, ब्रैकेट ऑर्डर कैसे लगाना है, basket order, सॉरी मेरे को basket order लगाना है, कैसे लगेगा trade racer से basket order. ठीक है, तो अगर आप इक्विटी में basket order लगाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, कंट्रोल एफ ट्वेल्व, ठीक है, एक दो दिन में याद हो जाएगा ये आपको। कंट्रोल के साथ एफ ट्वेल्व आपको प्रेस करना है, उससे ये देखिए ये मेरा कैश का जो है वो आ गया। अब मैं इसमें कैश में कितने ऑर्डर दिखा रहा है, यहाँ पे पाँच ऑर्डर एक साथ लगा सकता हूँ, ठीक है। सब सेलेक्ट करूँगा सारे मैं यहाँ पे पहले स्टॉक का नाम, क्वांटिटी, मार्केट से लेना है, लिमिट से लेना है, वो सारी चीज़ें मैं पहले यहाँ पर डाल दूँगा पाँचों। फिर जो जो मेरे को बाई करना है, जैसे मैं यहाँ पे पाँचों को अगर चेक कर दूँगा तो जो जो मेरे को बाई करना है वो सब बाई हो जाएंगे। यहाँ पे यहाँ पे सारे ऑप्शन आते हैं, कैश में बाई करना है, मार्जिन में बाई करना है, ई ए टी एम में बाई नहीं होता, ई ए टी एम में सेल होता है, ठीक है। तो इस तरह से आप पांच ऑर्डर अपने जो है एक साथ एग्जीक्यूट कर सकते हैं, किसमें, इक्विटी में। अगर आपने पांच लगा रखे हैं, आपको फ़िलहाल दो ही करने हैं, पहले दो नहीं करने हैं तो इनको आप अनचेक कर दीजिए, ठीक है। अब यहाँ से आप सबमिट करेंगे तो ये जो नीचे वाले तीन हैं ये जो हैं ये आपके एग्जीक्यूट हो जाएंगे, ओके। तो इस तरह से तो आप जो है अपना Trade racer से अपना basket order जो है उसको लगा सकते हैं, ठीक है। इक्विटी का basket order तो ज़्यादा लोग लगाते नहीं हैं, मेनली जो लोग लगाते हैं वो लगाते हैं options के basket order, ठीक है। तो options में जब आप basket order लगाएंगे तो उसका जो शॉर्टकट की है वो है कंट्रोल एफ टेन। कंट्रोल के साथ एफ टेन प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपका जो है ये देखिए, यहाँ पर आप फ्यूचर और ऑप्शन का कॉम्बिनेशन बना के जो है अपना basket order जो है वो लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर पांच ऑर्डर आप एक साथ प्लेस कर सकते हैं, ठीक है। पांचों को सेलेक्ट कर लीजिए, आपको फ्यूचर ऐड करना है फ्यूचर ऐड करिए, ऑप्शन ऐड करना है ऑप्शन ऐड करिए, यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट सेलेक्ट करिए, क्वांटिटी डालिए पच्चीस, जैसे banknifty है तो यहाँ पे एक लॉट कर रहे हैं तो पच्चीस, दो लॉट कर रहे हैं तो पचास, ठीक है। उसके बाद वैलिडिटी, इस, इसको कुछ नहीं करना है आपको, ठीक है। ये लिमिट और मार्केट इसको आप ज़रूर चेंज कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। लिमिट पे करना है कि मार्केट पे करना है, पर जब आप basket order डालते हैं तो मेनली लोग मार्केट ऑर्डर पे प्रेफर करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है इसमें basket order जो लगा सकते हैं Trade racer में। तो ये बेसिक सी और मोटी मोटी बातें क्लियर हो गई हैं। अब बाकी सारी चीज़ें और आपको एक्सप्लोर करना है तो वो सब आप कहाँ से करेंगे, कहाँ से सारी बातें आपको पता चलेंगी, वो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए, आपको यहाँ पर ऊपर यहाँ पे दिख रहा है ये Trade racer लिखा हुआ है, ठीक है। आप जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें आप इसकी जो है वो देख सकते हैं यहाँ से। ट्रेडिंग, सपोज करिए आपको ट्रेडिंग करना है तो आप क्या करेंगे, प्लेस करना है बाय ऑर्डर एफ वन, कैश का बाय ऑर्डर है, सेल करना है F two, derivative buy control F one, derivative sell control F two, ठीक है।
करेंसी आप एफ थ्री से बाई कर सकते हैं और एफ फोर से सेल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो पेज है यहाँ पर आपको सारे शॉर्टकट दिखेंगे जो मेन आप यूज़ करते हैं ट्रेडिंग के लिए, ठीक है। एफ एन ओ का ये ऑर्डर आप यहाँ से लगा दिए कि कंट्रोल एफ टेन है, इक्विटी का जो है वो कंट्रोल एफ ट्वेल्व है। दो तीन बार आप यूज़ करेंगे उसके बाद आपको ये सारे जो शॉर्टकट्स हैं वो आपको याद हो जाएंगे ऑटोमेटिक, ठीक है। दो से तीन दिन लगते हैं, ये सब आपको याद हो जाएंगे, ओके। अभी अपन चलते हैं रिपोर्ट्स में। इसमें एक और चीज़ है रिपोर्ट्स, ये देखना बहुत ज़रूरी रहता है। जैसे आप इक्विटी में हैं, इक्विटी में आप देखना चाहेंगे ओपन मार्जिन पोजीशन, आपने कोई मार्जिन में बाई कर रखा है उसको देखना चाहते हैं, मार्जिन प्लस में बाई कर रहा है उसको देखना चाहते हैं, तो यहाँ पे direct आपको जो है शॉर्टकट की दी हुई है, शिफ्ट के साथ एफ सिक्स, शिफ्ट के साथ एफ फाइव, ठीक है। पेंडिंग फॉर डिलीवरी, कौन कौन सी आपकी पेंडिंग फॉर डिलीवरी है। इक्विटी का आपको पोर्टफोलियो चेक करना है तो कंट्रोल शिफ्ट एफ सेवन है, ठीक है। कितना इंटरेस्ट आपको देना है अभी, और डीमेट होल्डिंग रिपोर्ट जो है वो सारी चीज़ें आप यहाँ से रिपोर्ट्स में आके चेक कर सकते हैं। इक्विटी के जैसे ही आप यहाँ पर डेरिवेटिव में भी चेक कर सकते हैं, प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट देख सकते हैं, पे ऑफ एनालाइज़र ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो ऑप्शन में स्ट्रेटजीज बना के काम करते हैं उसको, उनके लिए यहाँ पे आप पे ऑफ एनालाइज़र भी दिया हुआ है। आप अपनी स्ट्रेटजी बना के उसको चेक कर सकते हैं कि कितना मैक्सिमम प्रॉफिट होगा, कितना मैक्सिमम लॉस होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसको आप यूज़ करिए। एफ एन ओ में open position control shift F six से आप देख सकते हैं, F N O portfolio book आप देख सकते हैं कंट्रोल शिफ्ट एफ फाइव से। ये direct आप यहाँ से भी देख सकते हैं, ये जो ऑप्शन दिया हुआ है ना यहाँ पे एफ एन ओ और इक्विटी, आप direct यहाँ से भी ये सब देख सकते हैं। और लेकिन यहाँ पे अगर आपको शॉर्टकट चाहिए तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ से देखने के लिए मिल जाएंगी, ठीक है। सेम चीज़ आप करेंसी में भी देख सकते हैं, जो भी आपने करेंसी में ट्रेड किया हुआ है। शेयर सेस मार्जिन, ठीक है। प्लेज का रेट लिमिट के लिए प्लेज सिक्योरिटीज़ आपको देखनी है तो अल्ट एक्स से आप देख सकते हैं, स्टेटस बुक देख सकते हैं अल्ट शिफ्ट आर से। तो सारे आपके जो शॉर्टकट्स हैं वो आपको यहाँ पर दिए हुए हैं। अभी यहाँ पे टूल्स है बहुत सारे, ट्रेंड स्कैनर, लाइव स्कैनर, जैसे मैं आपको लाइव स्कैनर अभी आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। आप लाइव स्कैनर पे क्लिक करिए, ठीक है। अभी आपको क्या देखना है, ये ऑल या फिर ये मैं यहाँ पे निफ्टी, जैसे यहाँ पे निफ्टी सेलेक्टेड है, ठीक है। न्यू डे हाई पे कौन कौन गया है, व्यू करूँगा मैं यहाँ से। आज तो मार्केट नेगेटिव है, फिर भी देखते हैं कितने डे डेली और वीकली हाई बनाया। ये रहे न्यू वीकली हाइज बना रहे हैं, रिलायंस इंडस्ट्रीज बना रहा है, अदानी पावर बना रहा है, जीएमआर इंफ्रा बना रहा है, तो ये भारती एयरटेल बना रहा है, महिंद्रा एंड महिंद्रा बना रहा है। तो यहाँ से आपको देखने मिल जाएंगे न्यू वीकली लोज। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन ऐसे जो आप स्कैन करके सब कुछ यहीं पे देख सकते हैं, किसी दूसरे पेज में आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और एक चीज़ और बता दूं, जो आपको मोबाइल पे फ्लैश एसएमएस आते हैं ना कि ये बाई कर लीजिए, ये सेल कर लीजिए, यहाँ पर पहले आते हैं, इसके एक से दो मिनट बाद वो आपके मोबाइल पे पहुँचता है। तो सबसे इंस्टेंट आपको जो है कोई भी कॉल आती है तो यहीं पे यहीं पे मिलेगी, ठीक है। इप्का लेबोरेटरी की जैसे आई है, अभी निकल की आई थी, तो इक्विटी, कमोडिटी, फ्यूचर, ऑप्शन सबकी कॉल्स आपको यहीं पर मिलेंगी। ओके, अभी हमने रिपोर्ट भी देख ली, सब देख लिया। मार्केट्स आप एडवांस डिक्लाइन, ग्रॉस डिलीवरी, जो भी आपको चाहिए मार्केट का डाटा सब आपको इसके अंदर मिलता है। आपने ट्रेड रेसर खोल लिया है या ICICI Direct की वेबसाइट को ओपन कर लिया है, उसके बाद आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी दूसरा पेज ओपन करने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ आप यहीं से कर सकते हैं। तो ये एडवांटेज होता है एक फुल सर्विस ब्रोकर का, वो आपको सब कुछ बताएगा, ठीक है, जो आपको एक डिस्काउंट ब्रोकर नहीं दे सकता। जो सारी चीज़ें, वो सारी चीज़ें आपको जो है आपका फुल सर्विस ब्रोकर देता है। ओके, होप आपको ये डेमो समझ में आया हो कैसे ट्रेडिंग करते हैं। अगर इसके बाद आपको कोई डाउट है, आपको कुछ बात समझ में नहीं आ रही है, तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं आपको हेल्प करूँगा यहाँ से। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for joining.